तो हे गाइस, मैं हूं रोशन, स्वागत है आपका मेरे चैनल TECHi TECHi में। आज हम लोग बात करेंगे कि आप अगर अप्रैल का महीना में या मार्च लास्ट में आप अगर कोई फ़ोन लेने की सोच रहे हो, अच्छे 5G फ़ोन, और आपकी बजट बीस हज़ार है, तो मैं आज आपको चार ऐसे फ़ोन बताऊंगा जो आप ले सकते हैं, जो आपके प्राइस रेंज में होने के बावजूद वो बहुत ही अच्छे क्वालिटी में हो सकती है। उसमें आपको सारी चीज़ अच्छे देखने को मिल सकते हैं, जो आप एक कह सकते हैं कि प्रॉपर 5G हो सकती है। तो अगर आप ये अप्रैल में या फिर मार्च में आप फ़ोन लेने की सोच रहे हैं तो ये फ़ोन देख सकते हैं। मैं आज आपको चार फ़ोन बताऊंगा। उन चार फ़ोन में से आपको जो इच्छा है आप ले सकते हैं। वो सारे फ़ोन बीस हज़ार के अंदर होने वाले हैं। पहला फ़ोन है हमारा Poco X five, five G phone है। पोको अभी बाज़ार में काफ़ी अभी बढ़ रही है, अच्छे अच्छे फ़ोन निकाल रही है। इसमें आपको ये 5G के साथ साथ आपको इसमें पाँच हज़ार एम एच की दमदार बैटरी देखने को मिल जाएगी और तीस वाट का फास्ट चार्जर का सपोर्ट भी इसमें देखने को मिलेगा आपको। ये 5G फ़ोन है, काफ़ी मजबूत प्रोसेसर के साथ आती है। स्नैपड्रैगन 695 चिपसेट इसमें है। जो प्रोसेसर की बात है वो स्नैपड्रैगन 695। अभी स्नैपड्रैगन जितना भी क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का जो प्रोसेसर जिस फ़ोन में यूज हो रहा है, काफ़ी मज़ेदार और चलाने में काफ़ी मज़े आ रही है। इसकी प्राइस बीस हज़ार के अंदर है। इसमें आपको बहुत सारे क्वालिटी देखने को मिलेगी। पोको बहुत अच्छे अच्छे फ़ोन निकाल रहा है अभी। इसमें आपको 6.6 इंच का super AMOLED full H D plus display देखने को मिलेगा। साथ में आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का सपोर्ट भी देखने को मिलेगा, स्क्रीन प्रोटेक्शन, और इसमें आपको 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा। स्क्रीन रिफ्रेश रेट, इसके पहले मैं एक वीडियो बनाया था, उसको मैं बताया था उसमें कि आप 5G फ़ोन अगर लेंगे तो उसमें क्या प्रॉपर होना चाहिए, क्या क्वालिटी होनी चाहिए जो एक अच्छी फ़ोन कहलाएगी। तो वो चीज़ भी आपको अगर नहीं पता है आके वीडियो आप पिछला वीडियो में आके आप देख सकते हैं वहाँ पर। उसमें आपको 120 हर्ट्ज़ का स्क्रीन रिफ्रेश रेट देखने को मिला था, जो कि मैं बताया था कि एक 5G फ़ोन के लिहाज से काफ़ी अहम होती है। अगर आपको प्रॉपर 5G use करना है तो आप कोई भी फ़ोन लें तो 120 हर्ट्ज़, 19 हर्ट्ज़, कम से कम 120 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट देख सकते हैं। इसकी स्क्रीन ब्राइटनेस आपको 1200 निट्स की देखने को मिल सकती है। अभी जितने फ़ोन आ रहे हैं उसकी स्क्रीन काफ़ी ब्राइट हो रही है और पोको ऐसे भी अभी बहुत अच्छी फ़ोन निकाल रहा है, Poco x5, इसकी ब्राइटनेस, ये आपको प्राइस अगर आप, आप देखेंगे ऑनलाइन साइट में या फिर ऑफलाइन में भी, तो ये आपको लगभग अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे, उन्नीस हज़ार, मतलब मैं आपको बताया बीस हज़ार के अंदर ही आपको आराम से हो जाएगा। तो ये Poco x5, इसमें आपको डिस्प्ले अच्छी मिल रही है, इसमें प्रोसेसर अच्छा मिल रहा है, बैटरी अच्छा मिल रहा है, पचास मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिल रहा है, काफ़ी मज़ेदार फ़ोन है, आप इसकी तरफ जा सकते हैं। इसमें आपको 33 वाट का फास्ट चार्जर भी देखने को मिल रहा है। तो कहा जाए तो आप एक 5G फ़ोन लेने की सोच रहे हो तो आप ये फ़ोन की तरफ जा सकते हो, काफ़ी अच्छी फ़ोन है।
अब हम बात करते हैं दूसरा iQOO Z6। मैं iQOO Z6 का एक प्रॉपर वीडियो बनाया हूँ पिछले, जाके आप वहाँ अगर आपको नहीं मालूम हो तो आप वहाँ जाके देख सकते हैं मेरा पिछला वीडियो। iQOO Z6 काफ़ी मज़ेदार मज़ेदार फ़ोन निकाल रहा है बाज़ार में अभी। iQOO Vivo का ही एक ब्रांड है। सर आपको Qualcomm Snapdragon 695 5G processor देखने को मिलेगा, काफ़ी मज़ेदार है। इसमें hassle free, long free performance, basic use, involvement, calling, काफ़ी अच्छे अच्छे इसमें फीचर्स दिए गए हैं iQOO जो फ़ोन निकाल रहा है अभी उसमें। इसमें भी आपको अगर आप एक गेमिंग के शौकीन हैं, स्क्रीन को अच्छी डिस्प्ले चाहते हैं, जिसमें आपको 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा इसकी जो स्क्रीन है उसमें। मैं आपको बताया कि जो भी फ़ोन मैं बताऊंगा वो सारे 5G लेके काफ़ी प्रॉपर हो सकते हैं। आप देख सकते हैं इसमें एलईडी स्क्रीन देखने को मिलेगा, 6.58 का एमोलेड स्क्रीन देखने को मिलेगा, पाँच हज़ार एम एच की इसमें आपको बैटरी देखने को मिल जाएगी। और इसमें सबसे अच्छी बात है 44 वाट का आपको फास्ट चार्जर देखने को मिलेगा। इसमें अडेप्टर तो आपको साथ में नहीं मिलेगा, पर 44 वाट का इसमें आप सपोर्टेड है, आप अडेप्टर अलग से ले सकते हैं। ऐसे एक इसका iQOO Z6 का एक और प्रोडक्ट है जो 4G रहेगा, उसमें आपको 44 वाट का फास्ट चार्जर एडेप्टर देखने को मिल जाएगा। तो आप अगर 5G लेना चाह रहे हैं तो iQOO Z6 5G की तरफ जा सकते हैं। इसकी प्राइस बाज़ार में अगर कहा जाए तो लगभग अभी चौदह हज़ार के आसपास, पंद्रह हज़ार के आसपास आपको देखने को मिल जाएगी। काफ़ी मज़ेदार है 5G फ़ोन ये मैं जो आपको बताया अभी। आप फ्लिपकार्ट में ऐसे ख्याल अभी तो सेल चल रही है, आप वहाँ जाके ले सकते हैं। तो ये था दूसरा फ़ोन। तीसरा है हमारे पास realme 10 Pro 5G। Realme भी काफ़ी अच्छे अच्छे फ़ोन निकाल रहा है। Realme 10 Pro में आपको 6.7 इंच का LCD panel देखने को मिलेगा। थोड़ी सी डिसअपॉइंटेड की बात है, LCD panel देखने को मिल रही है। खैर इसमें स्क्रीन जो आपको मिल रहा है वो 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट देखने को मिल रहा है। Zero bezel and vibrate display, इसमें जो अलग से जो इसमें वाइब्रेशन की जो प्रक्रिया यूज की गई है वो थोड़ी सी अलग है। 5G फ़ोन है, इसमें आपको Qualcomm Snapdragon 695 SoC processor देखने को मिल रहा है। गेमिंग के लिहाज से ये फ़ोन काफ़ी मज़ेदार है, आप इसकी तरफ जा सकते हैं। इसमें आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिल रही है। इसमें आप 33 वाट का फास्ट चार्जर भी आपको सपोर्टेड देखने को मिलेगा। काफ़ी बैटरी लॉन्ग लास्टिंग है, काफ़ी अच्छी है। फ़ोन की स्पेसिफिकेशन नहीं बता रहा हूँ मैं, कुछ कुछ जो पॉइंट है जो आपको अच्छी लग सकती है, जो आप जा सकते हैं इस फ़ोन की तरफ, मैं वो सारे कुछ बता रहा हूँ। Realme 10 Pro की प्राइस आपको अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे को देखने को मिल सकती है। आप इसे अमेज़न या फ्लिपकार्ट किसी पे जाके परचेज कर सकते हैं।
अब एक चौथा फ़ोन जो हमारे पास है, रेडमी का नोट ट्वेल्व 5G, काफ़ी मज़ेदार फ़ोन है। Redmi note 12 सीरीज़ अभी लॉन्च हुआ है, ये आपको जनवरी फरवरी में लॉन्च हुआ था। इसका भी प्रॉपर मैं वीडियो बनाया हूँ, आप जाकर देख सकते हैं। Xiaomi, इसमें आपको स्नैपड्रैगन फोर जनरेशन वन चिपसेट का देखने को मिलेगा। प्रोसेसर इसमें वो दोनों से थोड़ी सी आगे है। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिलेगी, काफ़ी मज़ेदार है। तैंतीस वाट का इसमें भी आपको फास्ट चार्जिंग सपोर्ट दिया हुआ है। अभी मैं जितना फ़ोन बताया आपको चारों, उसमें आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी और लगभग फास्ट चार्जिंग सपोर्ट दिया हुआ है। क्योंकि आप अगर 5G फ़ोन लेंगे तो जाहिर सी बात है कि आपकी 5G बैटरी ज़्यादा कंज्यूम करेगी। स्क्रीन क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, साउंड क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, बैटरी अच्छी होनी चाहिए, 5G processor अच्छी होनी चाहिए। तो ये जो फ़ोन मैं बता रहा हूँ ये सारे बहुत ही अच्छे फ़ोन हैं, आप इनकी तरफ जा सकते हैं अगर आप 5G फ़ोन लेने की सोच रहे हैं तो। 6.6 इंच का सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगा इसमें। मैं बात कर रहा हूँ द Redmi Note 12 की। आपको 120 हर्ट्ज का स्क्रीन रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा। स्मूथर प्रोटेक्शन एक कहा गया है, ये रेडमी कहता है स्मूथर प्रोटेक्शन, वो भी इसमें दिया हुआ है। तो आप काफ़ी मज़ेदार फ़ोन है। इसकी प्राइस अगर देखा जाए करंटली अभी जो प्राइस इसकी है वो सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे के आसपास हो सकती है। आप अगर इस फ़ोन को ले सकते हैं तो आप सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये आपको लगाने पड़ेंगे। ऐसे कोई बुरा नहीं है Redmi Note 12 5G। थोड़ी सी कैमरे इसमें थोड़ी सी डिसअपॉइंटेड है। मैं जल्द ही इसका एक वीडियो बनाया था, उसमें आप जाके देख सकते हैं। मुझे कैमरा थोड़ा सा और साउंड क्वालिटी थोड़ा सा डिसअपॉइंटेड लगा, बाकी सब कुछ फ़ोन में काफ़ी अच्छी है। तो ये जो फ़ोन मैं चार आपको बताया, ये फ़ोन 5G के लिहाजे से और बीस हज़ार के अंदर ये काफ़ी अच्छे फ़ोन हो सकते हैं। अगर आपको लेना हो तो मेरा लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ जाके इसे परचेज़ कर सकते हैं। और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, और अगर आप नए हैं तो बेल वाला आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।